नमस्कार दोस्तों, मैं हूं वरुण कुमार गुप्ता और आप मुझे देख रहे हैं Asset Ustaad यूट्यूब चैनल पे। आज मैं हूं Pune लोकेशन में और Pune के balewadi लोकेशन में 3BHK apartment का एक शो यूनिट दिखाने वाला हूं। एग्जैक्टली जैसा मैं आपको दिखाऊंगा, जस्ट फर्नीचर आप हटा दोगे तो वैसा आपको मिलेगा। बट आज मैं आपको दिखाऊंगा शो यूनिट ताकि आपको समझ में आए जब आप apartment लेते हो, जब इसको आप you know interior करते हो या डन अप करते हो तो कैसा दिखेगा, ताकि आपको एग्जैक्टली आइडिया आ जाए। प्राइस होने वाला है 1.69 CR और ये निगोशिएबल प्राइस है। अगर आपको ये अच्छा लगता है तो आप साइट पे आएँ, देखें, आपको जो भी चीज़ें हैं आप कंसल्ट कर सकते हैं। बट हाँ, वीडियो में हम ज़्यादा you know हमारे पास ज़्यादा टाइम नहीं होता है कि ताकि हम और भी ज़्यादा जानकारी दें। बट अगर पसंद आ रहा है तो प्लीज़ आप आइएगा। एंट्रेंस पे इस तरीके की डोर मिल जाती है, क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, विद डिजिटल लॉक एल की। जैसे आप अंदर आते हैं उसके बाद आ जाती है आपकी सिर्फ और सिर्फ लिविंग स्पेस, जहाँ पे आपके एक सोफ़ा, दो अच्छे खासे बड़े सोफ़ा वाले चेयर, सेंटर टेबल, सामने आ जाती है television and floor to ceiling height काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। एंड ये घर आपको एक स्मार्ट घर है जहाँ पे होम ऑटोमेशन भी आपको करके मिलेगा। ये जो प्राइस मैं बता रहा हूँ वो ऑल इन में रहने वाली है। और प्लानिंग क्यों अच्छी है, वो यूं अच्छी है कि अब देख लो, आपने लिविंग देख लिया, ये हो जाती है आपकी डाइनिंग। आपकी एल शेप में आपका फ्लोर प्लान बन रहा है, आपका लिविंग से डाइनिंग का कोई लेना देना नहीं है। अदरवाइज कहीं पे भी आपने देखा लिविंग एंड डाइनिंग रहते हैं तो उसमें कई सारे प्रॉब्लम आ जाता है। अगर आप डोर खोलते हो और डोर से सीधा आपकी लिविंग आ रही है तो डाइनिंग भी दिखती है, तो यहाँ पे वो चीज़ें नहीं आएगी। और 3BHK में 6 लोगों की डाइनिंग एक आइडियल डाइनिंग होती है, जैसा कि मैंने अपने कई सारे वीडियोस में बताया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 6 लोगों की डाइनिंग मिल जाती है, अच्छा खासा शैंडलियर मिल जाता है और फ्लोर टू सीलिंग हाइट अच्छी होने की वजह से आपको ये कैसे ना एक अच्छी खासी फीलिंग आ जाती है। अब हम चलेंगे लिविंग बालकनी में। लिविंग बालकनी इसलिए क्योंकि लिविंग को लग के ये बालकनी है। जब आप जैसे एक्सेस करते हैं ना तो स्लाइडिंग डोर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, ठीक है। चीज़ें आपको हर जगह देखने को मिल जाएंगी बट क्वालिटी आप आके एक्सपीरियंस कर सकते हैं। ये है आपकी लिविंग बालकनी। देखो वीडियो में आपको साइज दिख रही है बट यहाँ पे आप देखो आपका वीडियो के माध्यम से कैसा लग रहा है। ये इतनी बड़ी आपको बालकनी मिलने वाली है, साइज काफ़ी अच्छी है, टफन ग्लास काफ़ी अच्छा जाता है, इस तरीके की रेलिंग है और ऊपर से इनक्लोज है तो प्राइवेसी का प्रॉब्लम नहीं आएगा। इसकी एग्जैक्टली साइज आपको स्क्रीन पे दे दूंगा। अभी हम चलेंगे वीडियो के अगले मोड़ पे, ठीक है। आपने लिविंग डाइनिंग देखी है, अभी मैं आपको दिखाऊंगा आपका किचन स्पेस, जहां पे आपको प्लेटफॉर्म आ जाते हैं एल शेप में। प्लेटफॉर्म की चौड़ाई काफी अच्छी है, स्टोरेज पर्पज से नीचे क्लोज कैबिनेट किया गया है, ऊपर क्लोज कैबिनेट किया गया है, गैस चिमनी, स्टोव और आपको दे दिए गए हैं। और ये जो स्पेस है ये आ रहा है आपका रेफ्रिजरेटर का स्पेस। उसके अपोजिट में बताऊं तो यहाँ पे भी आपको एक स्पेस मिल जाता है जिसका आप यूटिलाइजेशन आप अपने तरीके से कर सकते हैं। पॉइंट्स भी दिए तो यहाँ पे भी आपको पॉइंट्स दे दिए गए हैं। अभी हम कैसे है ना, अभी मैं आपको दिखाता हूँ किचन का जो नेक्स्ट पार्ट होने वाला है किचन के बाद का। तो यहाँ पे आ जाती है आपकी ड्राई स्पेस, या तो आप इसको ड्राई बालकनी कह लीजिए या ड्राई स्पेस कह लीजिए या यूटिलिटी सेक्शन कह लीजिए, तीनों का जो अगर मतलब है सेम ही है। यहाँ पे भी एक आपको सिंक मिल जाती है, जैसा कि किचन में एक सिंक मिल गई है, ठीक है। तो आपको सिंक दो मिलने की वजह से आपके बेनिफिट्स काफ़ी हो जाते हैं। मुझसे ज़्यादा बेटर आप ही जानते हैं। यहाँ पे आ जाती है कि आपकी washing machine, points and taps दे दिए गए हैं ताकि आप वॉशिंग मशीन को कनेक्ट कर लो एंड इसके एग्जैक्टली साइज आपको स्क्रीन पे देखने को मिल जाएंगी। एंड जब मैं इसको you know स्लाइडिंग डोर को जब मैं खींच रहा हूँ या आप पीछे कर रहा हूँ तो मुझे क्वालिटी वाइज काफ़ी अच्छा लग रहा है। जैसा कि ये 3BHK apartment है तो यहाँ पे आ रही है आपकी बेडरूम नंबर 1। बेसिकली, अ, मैंने हमेशा बताया कि जब आपको इस तरीके की जब भी आपको you know इंटीरियर किया हुआ दिखे तो आप समझ लो कि यहाँ पे जो वॉल आ रही है वो सॉफ्ट वॉल आ रही है जिसको आप कस्टमाइज कर सकते हैं अपने तरीके से। बट कस्टमाइज कब आप कर सकते हो, जब आपको ये पोजीशन मिल जाता है उसके बाद, ठीक है, बिकॉज एज पर रेरा ऐसे आप नहीं कर सकते। तो बस आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए बताया गया। देखो 3BHK है बट ये मीटिंग रूम के हिसाब से यहाँ पे इंटीरियर किया गया है बिकॉज ये शो यूनिट है, मैंने आपको पहले बताया था। आप अपने तरीके से कर सकते हो क्योंकि आपका अपार्टमेंट आप अपने तरीके से प्लान कर सकते हो। आपको फुल लेंथ में आपको देख सकते हैं कि आपको स्लाइडिंग डोर आ गई है जो आपका काम कर रहा है एक विंडो के लिए। तो बाहर से एलिवेशन काफी अच्छा बनेगा। फ्लोर टू सीलिंग हाइट आप देख सकते हैं अच्छी खासी है। पॉइंट्स आपको दोनों साइड में मिल जाएंगे तो आप जब बेड लगाओगे तो दोनों सेक्शन में आप लगा सकते हो, वास्तु का प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है। अभी हम चलेंगे फ्लैट के अगले पोर्शन में, प्लीज कम आइए। जैसा कि हमने देख लिया है बेडरूम नंबर 1, तो आप जैसे आगे आते हैं तो मेरे लेफ्ट हैंड साइड में आ रही है कॉमन वॉशरूम। तो ये है आपका कॉमन वॉशरूम। मैं स्टार्ट करूंगा शावर सेक्शन से। तो यहाँ पे आ रही है आपकी शावर सेक्शन, क्वालिटी वाइज काफी अच्छी है। यहाँ पे आपको you know duct area आ जाएगा आपका। ये है आपकी कमोड एंड ये है आपकी वॉश बेसिन। एक स्लैब दिया गया है तो नीचे स्टोरेज बना सकते हो। फ्लोर टू सीलिंग हाइट आपने जैसा कि मैंने दिखाया था जहाँ पे आपको अच्छा लगा था, यहाँ पे आप अगर थोड़ा गौर करेंगे ना तो यहाँ पे आपको पीओपी जैसा दिख रहा है वैसा ही करके मिलेगा। कोई भी वॉशरूम अगर आपको दिख रही है विद कंसील्ड लाइट तो ये आपको मिलेगी। एंड यहाँ पे आ रही है आपकी एग्जॉस्ट के प्रोविजन आ गए हैं, टाइल्स ऊपर तक लगाई गई है। इससे क्या होता है ना कि आपकी सीलिंग की समस्या कुछ हद तक कम हो जाती है। तो इसकी एग्जैक्टली साइज मैं दे दूंगा। इसके सामने आ रही है आपकी, अ, second, uh, bedroom, please come. Second bedroom में जैसे आप आते हो ना तो आपकी आ रही है एक अच्छी खासी बेड, आपका वार्डरोब, टेलीविजन यूनिट। नीचे आपको जो दिए गए हैं ये है आपकी वुडन फ्लोरिंग के साथ आ जाती है। फ्लोर टू सीलिंग हाइट यहाँ पे काफी अच्छी लग रही है। यहाँ पे भी जो मुझे सही लग रहा है, अच्छा लग रहा है, वो मैं आपको, अ, बताते जा रहा हूँ। इसके एग्जैक्टली आपको साइज स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगी। ये सेम ऐसा है, बस फर्नीचर वगैरह आप हटा दो तो आपका बन जाएगा कैसा आपका एग्जैक्टली आने वाला है। इसके साथ
अटैच वॉशरूम, प्लीज कम। अटैच वॉशरूम में जैसे आप आ रहे हैं तो इसकी जो चौड़ाई है, मैं चौड़ाई के ऊपर बात
करूंगा, हमेशा लंबाई वॉशरूम की जो होती है ना ज्यादा बड़ी होती है ना,
चौड़ाई थोड़ी कम होती है, बट इसकी चौड़ाई काफी अच्छी है।
ये है इसका यहाँ पे आपकी शावर सेक्शन, अच्छी खासी फिटिंग्स के साथ। यहाँ पे कमोड, यहाँ पे आ रही है आपकी एग्जॉस्ट के प्रोविजन, वेंटिलेशन पर्पज से विंडोज।
आ गया आपकी वॉश बेसिन एक स्लैब दे दिया गया है। और देखिए
ऊपर तक है, तो यहाँ पे आपको सीलिंग की समस्या कुछ हद तक कम हो जाती है एज कंपेयर टू दूसरे अपार्टमेंट से, ठीक है। आपने देख लिया।
इसके साथ आपको आने वाली है एक बालकनी भी। बालकनी
बात करूँ तो यहाँ पे देखो जो स्लाइडिंग डोर्स हैं क्वालिटी वाइज बहुत अच्छे हैं। अभी हम देख लेते हैं आपकी बालकनी
है आपकी बालकनी।
तो बेसिकली ये आपका सॉरी टेरेस ही रहेगा, बालकनी नहीं रहेगा, ऊपर से इनक्लोज नहीं रहेगा, ठीक है। इसको आप कवर कर सकते हो, you know canopy वगैरह आप लगा सकते हैं, बट साइज काफ़ी अच्छी है। ये आपका साइज यहाँ पे अच्छी खासी दी दी गई है। एग्जैक्टली साइज आपको स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगा। टफन ग्लास आ रहा है, अच्छी खासी रेलिंग आ रही है, बाहर का एलिवेशन काफ़ी प्यारा बनेगा। ये तो था आपका सेकंड बेडरूम। अभी हम मैं दिखाऊंगा आपका थर्ड बेडरूम। आइए, तो आप जैसे सेकंड बेडरूम से बाहर निकलते हैं, जस्ट इसके जस्ट
अब पास आ जाता है आपका थर्ड बेडरूम। देखो ये
आपका थर्ड बेडरूम जहाँ पे बेड, आपकी वार्डरोब, सामने टेलीविजन एंड अच्छी खासी इंटीरियर के साथ एग्जैक्टली आपको जो साइज दूंगा स्क्रीन पे आप समझ सकते हो। ये सारी चीजें डन अप करने के बाद आपको कितना अच्छा मिलने वाला है। तो मुझे ना साइज में कोई प्रॉब्लम नहीं लग रहा है, कहीं पे भी मुझे हौच पौच नहीं लग रही है। आप जो इस अपने राइट हैंड साइड में आप देखेंगे तो आपको स्लाइडिंग डोर दी गई है जो आपका विंडो का काम कर रहा है, और इसको आप अपने तरीके से ओपन कर सकते हो, तो बाहर का व्यू आप you know enjoy कर सकते हैं। एंड इससे दूसरी बेनिफिट ये हो जाती है ना कि जो आपका बाहर का एलिवेशन बनेगा बिल्डिंग का, तो वो आपका ग्लास फसाड का बनता है, ठीक है। तो आपका जो बाहर से बनेगा वो भी काफ़ी अच्छा हो जाएगा। तो इसकी भी साइज आपको स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगी। अब मैं दिखा दूँ इसका अटैच वॉशरूम। यहाँ पे अच्छी चीज़ें
मिल गई है आपके बीच में आ जाती है आपकी वॉश।
ठीक है। तो आपका दो section wet and dry area तो ऑलरेडी इसमें अलग कर दिया गया है। आपकी यहाँ पे कमोड आ रही है, यहाँ पे आपकी शावर सेक्शन आ रही है। तो इसका आपका wet and dry area already अलग कर दिया गया है। यहाँ पे भी सीलिंग की समस्या आपको नहीं आएगी, ठीक है। एंड विंडोज दिए गए हैं, यहाँ पे आपको एग्जॉस्ट के प्रोविजन दिए गए हैं एंड साइज भी काफ़ी अच्छी है। इसको क्लोज करूँ लाइक दिस. मैं आपको वीडियो के माध्यम से संपूर्ण ज्ञान, मतलब लाइक जैसा ये शो यूनिट है इसको मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। तो ये है आपका 3BHK का apartment balewadi लोकेशन में, प्राइस 1.69 करोड़ में, निगोशिएबल प्राइस है, लोकेशन काफ़ी अच्छा है और इसका पोजीशन मैं अभी बताऊं तो लगभग नियरिंग कह सकता हूँ क्योंकि दिसंबर 26 का है। अभी मुझे नहीं लगता कि इस लोकेशन में दिसंबर 26 में अपार्टमेंट है। जहाँ तक मैं जानता हूँ लोगों का रेरा दिसंबर 29 के आसपास का है, तो मैं उस हिसाब से इसको थोड़ा सा नियरिंग पोजीशन कह सकता हूँ। तो अगर आपको ये अपार्टमेंट शो यूनिट अच्छा लगा, आप विजिट करना चाहते हो तो स्क्रीन पे हमारे नंबर दिए गए हैं, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.